नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे असम के बारे में, जहां पर बताया जा रहा है कि हजार से भी ज्यादा जो मिलिटेंट्स हैं उन्होंने सरेंडर कर दिया है। यहां पर आप न्यूज देख सकते हो, 1040 militants of five outfits surrender in Assam. तो यहां पर हम बेसिकली देखेंगे कि कौन से मिलिटेंट्स की हम बात कर रहे हैं। यहां पर आपने I am sure north east के अंदर जो Karbi एंगलोंग प्लेट्यू है उसके बारे में सुना होगा। तो काफी लंबे समय से वहां पर insurgency का मामला सामने आता जा रहा है। काफी लंबे समय से वहां पर जो मिलिटेंट्स हैं उनकी मांग थी कि उनके लिए अलग से राज्य का दर्जा दिया जाए। तो फाइनली हम कह सकते हैं कि जो पूरा स्ट्रगल है वो अब यहां पर बड़े पैमाने पर खत्म होगा, क्योंकि बड़ी संख्या में जो मिलिटेंट्स हैं उन्होंने सरेंडर किया है और यहां पर डेवलपमेंट का साथ चुना है। तो इसको डिटेल में जानेंगे कि एग्जैक्टली ये कब से मामला चलता आ रहा है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है study iq आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो यहां पर सबसे पहले तो यह समझते हैं दोस्तों, हम ये पढ़ क्यों रहे हैं, हुआ क्या है। मैं आपको बता रहा था जैसे कि 1040 मिलिटेंट्स ने यहां पर सरेंडर किया है। कब? ट्यूसडे इवनिंग को यहां पर एक पूरा प्रोग्राम रखा गया था। चीफ मिनिस्टर जो है असम के सर्बानंदा सोनोवाल, उनके द्वारा, और उन, उन्हीं की स्थिति में यहां पर जो मिलिटेंट्स हैं करीब फाइव मिलिटेंट्स ग्रुप से बताया जा रहा है ये वन थाउजेंड से भी ज्यादा मिलिटेंट्स, और उन्होंने अपना जितना भी आर्म्स है, जो स्ट्रगल है, उसको यहां पर एक तरह से रखने का निर्णय लिया है। और एक तरह से आप कह सकते हो कि असम के अंदर जो बीजेपी लेड गवर्नमेंट है काफी समय से कहते आ रही है कि हम असम को टेररिज्म फ्री असम बनाने की कोशिश करेंगे, तो जो उसका इमेज है एक तरह से आप कह सकते हो इसको एक बड़ा बल मिला है। इनफैक्ट मैं आपको बता दूं इसमें जो सबसे बड़ा नाम है वो आप देख सकते हो ये है इंगती कथर सोंगबिजीत। तो उन्होंने यहां पर बेसिकली उनका सरेंडर करना इसमें सबसे ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि बहुत बड़े इसके लीडर बताए जा रहे थे और इन्हीं के ऊपर लंबे समय से आरोप लगा था, कई सारे एक्यूजेशंस लगे थे मिलिटेंसी को लेकर, एथनिक वायलेंस को लेकर। इनफैक्ट यहां पर आप देख सकते हो जो पांच ग्रुप है जिन्होंने यहां पर अपने आप को सरेंडर किया है, केपीएलटी, पीडीसी के, ये सारे नाम आप यहां पर देख सकते हो। और सिर्फ यही नहीं, इसके साथ साथ करीब तीन सौ वेपन्स, ग्यारह हजार से भी ज्यादा बुलेट्स है उन्होंने यहां पर सरेंडर किया है सरकार के सामने। तो हिस्ट्री क्या है बेसिकली, ये Karbi insurgency है क्या, वो पहले हमें समझने की आवश्यकता है। तो देखिए Assam के अंदर जो Karbi है, ये जो नाम है Karbi, ये एक मेजर एथनिक कम्युनिटी है असम के अंदर। असम के अंदर आपने सुना होगा बहुत सारे ट्राइबल ग्रुप्स हैं, जैसे बोडोलैंड के बारे में आप सुना होगा, बोडोज, वो भी यहां पर लंबे समय से मांग कर रहे थे कि उनका एक अलग राज्य हो। तो इस तरह के बहुत सारे एथनिक डाइवर्सिटी आपको देखने को मिलेगा, जिसमें एक मेजर एथनिक कम्युनिटी है जिसका नाम है Karbi. और करीब आप कह सकते हो नाइनटीन एटीज के बाद से यहां पर उस पूरे रीजन के अंदर, मैं अभी आपको मैप में दिखाऊंगा, उस पूरे रीजन के अंदर killings, ethnic violence, abductions, taxation, मतलब वो लोग क्या करते थे, जो मिलिटेंट्स हैं वो अपना खुद का टैक्सेशन सिस्टम लगा देते थे। अगर आपको एक जगह से दूसरे जगह जाना है, जो टोल नाका वगैरह पड़ता है, तो उनका खुद का टोल होता था। इस तरह की चीजें होती थी और उनका एक सबसे बड़ा जो कोर डिमांड था वो था सेपरेट स्टेट का। तो फाइनली जाकर एक तरह से हम कह सकते हैं कि ये एंड होता हुआ हमें देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट आज के डेट में अगर आप देखोगे आपको पता होगा कि हमारे संविधान के अंदर जो सिक्स्थ शेड्यूल है वहां पर आपको ऑटोनोमस काउंसिल्स देखने को मिलेंगे। अब देखिए ये जो पूरा मैप है इसको ध्यान से समझिए पहले। टोटल चार राज्य आते हैं सिक्स्थ शेड्यूल के अंदर। फोर स्टेट्स कौन कौन से हैं, ऊपर आप देख सकते हो यह है आपका असम का, नीचे जो मेघालय है ये है, इसके अलावा नीचे त्रिपुरा हो गया और ये आपका मिजोरम हो गया। तो टोटल चार राज्य आते हैं जिसके अंदर टोटल दस डिस्ट्रिक्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। दस कौन से हैं, यहां पर बोडोलैंड मैंने आपको बताया असम के अंदर दो आपको देखने को मिलेगा ऑटोनॉमस जो काउंसिल है। मतलब ऑटोनॉमस काउंसिल क्या होता है, उनको ज्यादा एक तरह से ऑटोनॉमी दी जाती है, पावर दिया जाता है, जो लोकल का गवर्नेंस है उसमें उनको उनकी ज्यादा ज्यादा भागीदारी होती है, खुद से वो चीजों को डिसाइड कर सकते हैं कि कहां पर चीजें कहां खर्च करना है, तो ये काफी इंपॉर्टेंट होता है। तो असम का जो ऊपर वाला साइड है, नदर्न साइड, बोडोलैंड, यहां पर भी लंबे समय से डिमांड थी कि इसको अलग राज्य दिया जाए। और यहां पर इनफैक्ट आपने देखा होगा कि जो हमारा इंडियन पेनिनसुला है इसका एक्सटेंशन है, आपने देखा होगा। इनफैक्ट ये जो गैप है इसको कहते हैं Malda gap, I am sure geography में आपने पढ़ा होगा। और उसका राइट साइड का एक तरह से एक्सटेंशन है ये हमारा जो इंडियन पेनिनसुला है ये पूरा उसी का पार्ट है एक तरह से आप कह सकते हो, इसको अलग नहीं कहना। तो यहां पर मेघालय प्लेट्यू हो गया और एकदम यहां पर देखिए ये है Karbi एंगलोंग प्लेट्यू। तो Karbi एंगलोंग प्लेट्यू जो है इसको भी अलग ऑटोनॉमस काउंसिल का दर्जा दिया गया है जिसको कहा जाता है Karbi एंगलोंग ऑटोनॉमस काउंसिल। और यहीं पर जो जो insurgency है वो लंबे समय से होते आ रही है। अब देखिएगा इसका इंपैक्ट जो है वो सिर्फ असम के अंदर नहीं होगा, आसपास का जो रीजन है, क्योंकि आप देख सकते हो कि ये जो बॉर्डर शेयर करता है काफी बड़ा वो नागालैंड के साथ करता है, तो यहां पर भी काफी सारी दिक्कत हमें देखने को मिलेगी, मिलती थी। तो फाइनली यहां पर अगर यहां पर लोग सरेंडर कर रहे हैं तो इसका इंपैक्ट जो है वो पूरे north east का बड़े हिस्से में आपको देखने को मिलेगा। इनफैक्ट यहां पर थोड़ा सा हम हिस्ट्री की बात कर लेते हैं। बेसिकली क्या हुआ था, दो ग्रुप्स थे, एक था Karbi नेशनल वॉलंटियर्स और दूसरा था Karbi पीपल्स फोर्स। ये क्या किए, एक साथ आ गए और उन्होंने बनाया United People's Democratic Solidarity 1990s में। और जो डिमांड है वो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि अलग से राज्य का दर्जा दिया जाए, इनकी लंबे समय से डिमांड थी। नवंबर 2011 में क्या होता है कि इसमें से ये जो यूपीडीएस है, ये वाला जो दोनों मिलकर बने थे, इन्होंने यहां पर ट्रिपार्टाइट एग्रीमेंट मेमोरेंडम ये जो है वो साइन कर दिया किसके साथ, असम की सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट, और वो खुद थे, इसीलिए तीन पार्टीज इसके अंदर शामिल थी। तो बेसिकली इसके बदले क्या हुआ, उनको ज्यादा ऑटोनॉमी दिया गया, स्पेशल पैकेजेस दिए गए ताकि वो अपने आप को अच्छे से गवर्न कर सकते हैं। इनफैक्ट आज के डेट में अगर आप देखोगे जो यूपीडीएस के जनरल सेक्रेटरी थे पहले होरेन सिंह बे, वो आज के डेट में बीजेपी की तरफ से एमपी है वहां पर। तो आप देख सकते हो किस तरह से जिनको हम पहले टेररिस्ट या मिलिटेंट्स के तौर पर बुलाते थे, तो किस तरह से उनको मेन स्ट्रीम में भी लाया जा सकता है और आज के डेट में वो पार्लियामेंट में भी है। तो इसमें कुछ गलत नहीं है, अगर वापस से वो लोग आते हैं तो डेफिनेटली ये डेवलपमेंट के लिए, क्योंकि अल्टीमेटली वो लोग ही हैं और भारत एक तरह से इन सभी लोगों से मिलकर ही बनता है। तो ये वाला जो ग्रुप है, I am sure आपको समझ में आ गया होगा। यूपीडीएस ने तो क्या किया था उस समय कर दिया था, लेकिन ध्यान रखना है जो insurgency होती है उसमें सिर्फ एक ग्रुप शामिल नहीं होता, उसमें बहुत सारे ग्रुप होते हैं। और आज जो हम डिस्कस कर रहे हैं उसमें से पांच ग्रुप ने भी यहां पर सरेंडर कर दिया, मतलब बड़ी मात्रा में सरेंडर किया है। अब इसका सिग्निफिकेंस क्या है, बाकी के जो ग्रुप्स ने यहां पर अल्टीमेटली सरेंडर कर दिया, इसका सिग्निफिकेंस क्या है, तो देख सकते हैं। इसका मैंने आपको पहले ही बता दिया, Karbi एंगलोंग जो है इसके ऊपर इंपैक्ट नहीं आएगा, नागालैंड जो पास में है उसके ऊपर भी इंपैक्ट देखने को मिलेगा, क्योंकि यहां पर जितने भी मिलिटेंट्स थे, इंसर्जेंट्स थे, उनको मेन स्ट्रीम में लाने की कोशिश की जाएगी। और इनफैक्ट मैं आपको बता दूं, Assam के अंदर अगर आप देखोगे जो Karbi एंगलोंग है, it is one of the largest area in terms of, अगर साइज के टर्म्स में अगर आप देखने की कोशिश करें तो फाइनली वेपन्स वगैरह ये सब कुछ ऊपर आ चुके हैं और पीस की तरफ ये जो पूरा राज्य है, जो रीजन है, वो एक तरह से आगे बढ़ सकता है। इनफैक्ट जब ये पूरा प्रोग्राम रखा जा रहा था तो जो सीएम है, चीफ मिनिस्टर है सोनोवाल, उन्होंने कॉन्ग्रेचुलेट किया और कहा कि आप मेन स्ट्रीम में आइए और राज्य के प्रगति में अपना हाथ बढ़ाने की कोशिश करिए। इवन गवर्नमेंट, उन्होंने ये कहा कि गवर्नमेंट का जो रोल है वो बहुत ही लिमिटेड है, ऐसा नहीं है कि सिर्फ मिलिटेंट्स को लाने तक लिमिटेड है। इसके अलावा यहां पर गवर्नमेंट की जिम्मेदारी बनती है कि जो लोगों को डिग्निटी देना है, life of dignity and respect, वो हम दिलाने की कोशिश करेंगे। इसके साथ साथ जो लाइवलीहुड है और एम्प्लॉयमेंट है उसके अपॉर्चुनिटीज भी लाएंगे। अब जो डेवलपमेंट की बात आती है दोस्तों, एक चीज याद रखना है आपको, ये एक साल के बाद आ रहा है। एक साल के पहले मैंने अभी आपको मैप में दिखाया था बोडो वाला जो पूरा एरिया है, बोडो लैंड वाला, इसके साथ भी भारत सरकार, Assam सरकार ने यहां पर जो एक एग्रीमेंट है उसको यहां पर साइन किया था ताकि वॉयलेंस को एकदम कम किया जा सके। लेकिन यहां पर मैं स्पेसिफिकली जिक्र करना चाहता हूं कि उस पर्सन के बारे में आपने सुना होगा, मैंने स्टार्टिंग में बताया था, जो इसका सबसे इंपॉर्टेंट पर्सन था इंगती कथर सोंगबिजीत, ठीक है। तो ये प्राइमरी अक्यूज्ड है मल्टीपल केसेस में, he was the most wanted militant in Assam की अगर हम बात करें। ऑल्दो अगर इसका थोड़ा सा हिस्ट्री में आपको बताऊं तो जो सोंगबिजीत हैं वो Karbi Karbi हैं, मतलब जो एथनिक है Karbi, वो उसी से बिलोंग करते हैं। जन्म भी उनका वहीं हुआ था, एथनिसिटी भी वहीं था, लेकिन काफी लंबे समय थे वो Karbi में नहीं थे, Karbi एंगलोंग प्लेट्यू में नहीं थे। जो नदन वाला है, जो बोडोलैंड है, उसके insurgency में ये शामिल हुआ हुआ था। तो 2012 में क्या हुआ आप देख सकते हो कि वो, वो जिस ग्रुप के अंदर शामिल थे एनडीएफबी, उससे वो अलग हो जाते हैं और अपना खुद का एनडीएफबी जो है वो बनाते हैं, ऑर्गेनाइजेशन बनाते हैं। और आगे चलकर 2014 में आप देख सकते हो he was responsible for massacre of 70 आदिवासी, तो करीब 70 लोगों को उसने मारा था। फाइनली जाकर 2015 में क्या होता है कि उसको चीफ के पद से हटा दिया जाता है इसी पार्टी से, एनडीएफबी से। और आगे चलकर वो क्या होता है कि वो Karbi वाला जो insurgency है, सदर्न साइड, ईस्टर्न साइड वाला मैंने आपको दिखाया था मैप में, वहां पर जाकर ये शामिल हो जाता है और तब से ये Karbi एंगलोंग के लिए फाइट कर रहा होता है। लेकिन फाइनली यहां पर वो अब सरेंडर कर गया है। तो कंक्लूजन में हम क्या कह सकते हैं, कंक्लूजन में देखिए दोस्तों, अभी भी कई सारी चीजें होनी बाकी हैं, अभी उसने सरेंडर किया है, कई सारे जो एग्रीमेंट्स वगैरह हैं वो जब तक नहीं हो जाता तब तक हम श्योरिटी से चीजों को नहीं कह सकते, क्योंकि यहां पर आपको समझना है जो एनआईए है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी, उनके द्वारा भी चार्जशीट यहां पर लगाया जा चुका है उसके खिलाफ। अब देखने वाली बात होगी कि एनआईए उस पर्सन के ऊपर क्या करेगी, क्या कदम लिया जाएगा, एग्रीमेंट्स के अंदर टर्म्स एंड कंडीशंस कैसे होंगे, वो हमें देखने वाली बात होगी। तो I hope कि ये जो पूरा वीडियो था अभी न्यूज में चल रहा था कि हजार से ज्यादा मिलिटेंट्स ने सरेंडर किया है, इससे रिलेटेड जितनी भी चीजें थी वो मैंने आपको बता दिया है। जाने से पहले एक क्वेश्चन लेकर आया हूं north east से रिलेटेड, इसको ध्यान से पढ़िए, दोनों स्टेटमेंट बताइए कौन सा करेक्ट होगा। इसका जो राइट आंसर है हमेशा की तरह मैं अपने इंस्टाग्राम पर तो डालूंगा ही, अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहां पर डालता रहता हूं स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेस करना चाहते हैं, study iq ऐप पर जा सकते हैं। I hope कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.